ठीक है, Animal tissue, इसका definition, animals move around in a search of foods, mates and shelters. Most of the tissue they contain are living and the structure organization of origin and organ system is far more specialized and localized in the animal and the plant. ठीक है, एनिमल सेल का जो क्या होता है, tissue होता है, वो प्लांट से बिल्कुल अलग होता है। सबसे पहला बात, इसमें जो होते हैं सेल वॉल नहीं होता है। ठीक है, हमने पढ़ा था कि प्लांट में ही सिर्फ सेल वॉल होता है, एनिमल में नहीं होता है। तो इसमें क्या होगा, सेल वॉल नहीं होगा। दूसरी बात, ये रिजिड नहीं होगा। रिजिड का मतलब है कठोर नहीं होगा, सॉफ्ट होगा।
रिजिड, हाँ,
प्लांट में क्या होता है, कठोर होगा।
कठोर, रिजिड।
ठीक है, अब यहाँ पढ़ेंगे टाइप्स कितने होते हैं, ये चीज समझ में आया एनिमल सेल में।
हम्म।
आगे जब हम लोग देखेंगे तो एनिमल और प्लांट सेल को डिफ्रेंशिएट करेंगे तब जाकर क्लियरली हो जाएगा। मेनली हम लोग को एनिमल सेल के टाइप्स के बारे में पढ़ना है। पहला epithelium, connective tissue, muscular tissue और नर्वस tissue. ठीक है, पहला जो है कौन सा है, एपिथेलियम। तो एपिथेलियम के बारे में पढ़ेंगे, क्या है epithelium?
एपिथेलियल।
They form a covering of the external surface, internal cavities and organ of the animal body. पहला लाइन ध्यान देना, ठीक है, यहाँ पर समझो पिक्चर के जरिए। जैसे एक मान लो ये ऑर्गन है, ठीक है,
हम्म।
ये क्या बना दिया हम लोग, एक ऑर्गन बना दिए इस तरह से, एक दिल बना दिए ऑर्गन, ठीक है। सपोज करो इसका जो कवरिंग होगा, ये प्रोटेक्टिव लेयर यानी कवरिंग लेयर, ठीक है, ये क्या होगा, epithelium tissue, ठीक है। और एक्सटर्नल सरफेस यानी कोई भी स्किन, जैसे ये स्किन है, इसका स्किन का जो एक्सटर्नल सरफेस ये बन रहा है, ये कौन सा tissue होगा, epithelium tissue, ठीक है।
एपिथेलियल।
Epithelium tissue cells are tightly packed and form a continuous sheet, ठीक है। हमने बताया था टाइटली लूजली पैक्ड क्या होता है। लूजली पैक्ड रहेगा जैसे लिक्विड के फॉर्म में रहेगा वो, ठीक है। टाइटली पैक्ड है इसका मतलब सॉलिड में है, ठीक है।
सॉलिड।
तो epithelium tissue cell are tightly packed and form a continuous sheet. ये क्या होता है, टाइटली होता है, मतलब एक दूसरे से जुड़ा हुआ रहेगा, फ्लो नहीं करेगा, ठीक है, समझ गया। The skin and the lining of mouth and the lining of blood vessels, ठीक है, lungs, alveoli and kidney tubules are the are cell made up of epithelium tissue. Skin का जो लाइनिंग है, ये देख रहा है लाइनिंग, ये स्किन, ठीक है, ये क्या है, epithelium tissue से बना हुआ है। माउथ में जो लाइनिंग बना हुआ है वो क्या है, epithelium tissue से बना हुआ है।
हाँ, लाइनिंग।
ब्लड का वेसल्स ये,
line है।
हाँ तो समझा, ये क्या है? ब्लड वेसल्स यानी नस जो हम देख रहे हैं, ठीक है, वेन, ये क्या है? Epithelium tissue से बना हुआ है, ठीक है।
epithelium tissue line. ये क्या चीज है?
When when vessels जिसको बोलते हैं, जिसके अंदर से ब्लड का सर्कुलेशन होता है, समझ गया?
नस।
हाँ नस, hindi में नस समझो। अब आते हैं फंक्शन ऑफ epithelium tissue, ठीक है। Epitheliums covers most organ and cavities within the body, ठीक है। एपिथेलियम का काम क्या है? कवर करना, ऑर्गन को, किसी भी ऑर्गन को क्या करना?
कवर करना, ऑर्गन को कवर करना,
कवर करना, प्रोटेक्ट करना। It also form a barrier to keep the different body system separates, ठीक है। जैसे मान लो ये बैरियर बनता है, बैरियर का मतलब रुकावट। जैसे कान और नाक में क्या है? रुकावट है, तो ये बीच में कौन सा tissue आ रहा है? Epithelium tissue आ रहा है, ठीक है।
एपिथेलियल
ऑर्गन सिस्टम्स के बीच में बैरियर पैदा करता है, ठीक है। बैरियर एक और काम क्या करेगा, क्या आउटर सरफेस या आउटर फॉरेन बॉडी से क्या करेगा?
को अंदर आना है,
बचाएगा, किसी भी चीज़ को, हानिकारक चीज़ों को अंदर आने से बचाएगा। The permeability of the cells and very epithelia play an important role in regulating the exchange of the material between the body and external environment, ठीक है। सेम चीज जब यही बताएं कि ये क्या है, आउटर सरफेस है, ठीक है, तो इसमें क्या है, ये सेमी परमिएबिलिटी है। पिछली बार बताया था कि सेमी परमिएबिलिटी क्या होता है, कुछ चीज़ों को अंदर आने देगा, कुछ चीज़ों को नहीं नहीं जाने देगा, ठीक है, अंदर आने ही नहीं देगा।
बाहर नहीं जाना,
जो हार्मफुल सब्सटेंस होगा, ठीक है, उसको अंदर आने,
उसको अंदर आने, जो हार्मफुल नहीं रहेगा उसको जाने देगा,
हार्मफुल सब्सटेंस जो रहेगा उसको अंदर आने नहीं देगा, ठीक है, उसको अंदर आने दे देगा, ठीक है।
और जो हार्मफुल नहीं रहेगा उसको
कोई भी तुम स्किन लोशन लगाते हो कभी, बॉडी लोशन या स्किन लोशन कोई सा भी पाउडर लगाते होगे ना, तो वो अंदर नहीं जाता है, समझ गया।
बॉडी लोशन, वैसलीन,
जितना टीवी एड्स देखा है ना कि ये लगाइए अब दो हफ्ते में गोरापन, इसका अंदर तक जाके उसको है, आप वही बता रहे, सुनो ना, बताता ना कि दो हफ्ते में गोरापन लगाइए, तुम ऐसे लगाओगे ना वो बस ऊपर तक ही रहेगा, अंदर जाएगा ही नहीं, ठीक है।
सबको अंदर काहे नहीं जाने देता? वो सब झूठ सच नहीं रहता है, सब झूठ सच रहता है।
अगर कोई इंसान काला है, ठीक है, तो उसका जेनेटिकली ही काला है, उसको लाख कुछ भी लगा लो वो गोरा नहीं होगा।
मात्र एक घंटे
अब कोई गोरा है उसको और पाउडर लगा बस कुछ ही मिनट के लिए, कुछ घंटे के लिए उसको क्या कर सकता है, आउटर सरफेस को फ्रिक्शन लेस करके और एकदम चिकना कर देगा बस, फिर मुंह धोओगे तो वही हाल आ जाएगा वापस, ठीक है। एक कहावत सुना है, हैं? थोड़ा सा एक लड़का था, ठीक है, वो किसी लड़की के हाथ धो के पीछे पड़ा हुआ, ठीक है। जब वो लड़की मुंह धो के सामने आई ना, तब मामला शांत हुआ, समझा। ये कहा यूट्यूब, ये क्या बोलते हैं, व्हाट्सएप पे आया था ये जोक्स। चलो, टाइप्स ऑफ epithelium tissue कितने तरह के होते हैं? सिंपल स्क्वैमस, ठीक है, पहला पढ़ेंगे। The cell living blood vessels और lungs alveoli where the transportation of substance occurs through a selectively permeable surface. There is a simple, flat and extremely thin kinds of epithelium which is named as a simple squamous tissue. देखो, सिंपल स्क्वैमस tissue क्या होता है? वैसा tissue जिसके अंदर से कोई भी ट्रांसपोर्टेशन हो, चाहे वो लिक्विड का हो, मिनरल्स का हो या वाटर का हो, वैसा tissue. तो वेसल्स जो हम बोलेंगे, वेसल्स क्या है जी? एक तरह का क्या है, पाइप है, ठीक है, इसके अंदर से क्या ट्रांसफर हो रहा है?
वेसल जो पाइप, हाँ, नस, ब्लड
ब्लड हो रहा है। तो ब्लड वैसा tissue वैसा tissue जिसके अंदर से ट्रांसपोर्टेशन हो वो क्या कहलाएगा? Simple squamous epithelium. इसका एक और भी काम है, क्या करता है ये? सेमी परमेबिलिटी का काम करता है, मतलब इसके ऑब्जर्वेशन भी करेगा और कोई भी हार्मफुल सब्सटेंस को अंदर आने नहीं देगा, ठीक है, ये समझ गया।
नहीं देगा।
It is found in the lining of the mouth, oesophagus, lungs and alveoli. सिर्फ और सिर्फ ब्लड वेसल्स ही नहीं, कहाँ कहाँ पाया जाता है? ओइसोफेगस जान रहा है, फूड पाइप जिसको बोलते हैं, ठीक है, लंग्स, ठीक है, फेफड़े के अंदर जो लाइनिंग बना हुआ है वो सब भी, ठीक है, एल्वियोलाई, फेफड़े के अंदर ही पाया जाता है क्या?
ऑल्सोफेगस, लंग्स, एल्वियोलाई lining,
alveoli, ठीक है। चलो अब अगला पढ़ते हैं कौन सा? स्टार स्ट्रैटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम, ठीक है।
stratified,
The skin which affected the body is also made up of squamous epithelium, ठीक है। Skin epithelium cells are arranged in many layers to the prevent wear and tear. Since they are arranged in a pattern of layer to the epithelium is called stratified squamous. तो स्टार स्ट्रैटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम मतलब वैसा epithelium tissue जो क्या करता हो, टूटने फूटने से बचाता हो, प्रोटेक्ट करता हो, ठीक है। यहाँ लिखा ना वियर एंड टीयर, उस ऑर्गन को, उस सेल को, ठीक है, जहां जिसके ऊपर ये परत बनाया हुआ है, ठीक है, उसको क्या करेगा?
जी को टूटने बॉडी
प्रोटेक्ट करेगा।
बचाएगा टूटने फूटने।
समझ में आया? अब आते हैं cuboidal epithelium. The this is cuboidal in a shape and form the lining of kidney tubules and duct of salivary gland. पहला बात तो क्यूबॉइडल का मतलब होता है क्यूबॉइडल शेप में रहेगा। क्यूबॉइडल का मतलब क्यूब शेप में, ठीक है। और ये कहाँ रहता है? Lining of kidney tubules and the duct of salivary gland, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड जहाँ से डक्ट होता है, डक्ट का मतलब पाइप, रास्ता, ठीक है। सलाइवा ग्लैंड जहाँ पे है उसका डक्ट के ऊपर क्या रहता है? क्यूबॉइडल एपिथेलियम पाया जाता है। In some cases a portion of the epithelium tissue folds inward to form a multicellular gland. This is called a glandular epithelium. कभी कभी क्या होता है, ये अपने आप को फोल्ड करके क्या बना देता है? मल्टीसेलुलर ग्लैंड बना देता है, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? Glandular epithelium.
glandular
It perform a function of secretion and absorption, ठीक है। क्या करता है? absorption और सेक्शन का फंक्शन करता है, यानी किसी चीज को सोख लेना। समझ में आ रहा है? क्यूबॉइडल एपिथेलियम हम लोग किसके बारे में पढ़ रहे हैं? चलो, columnar epithelium where absorption and secretion occur as in the inner lining of the intestine, tall epithelium cells are present and are the name of the columnar epithelium, ठीक है। इंटेस्टाइन जान रहा है, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन एक क्या है, डक्ट टाइप का है, रास्ता है, गली है, ठीक है। उसके अंदर क्या होता है, इस तरह से लाइनिंग जो होते हैं ये ऑब्जॉर्प्शन का काम करते हैं। क्या करते हैं? जैसे इसके अंदर क्या होता है, फूड होता है, ठीक है, फूड जा रहा है, अब फूड में जितना भी न्यूट्रिशन है इसके थ्रू क्या हो जाता है, ऑब्जर्व हो जाता है।
ऑब्जर्व ऑब्जर्व
ऑब्जर्व होकर कहाँ चला जाता है, बॉडी में, ठीक है। और आगे जाके ये कहाँ पहुंच जाता है, लार्ज इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन में क्या बचता है, सिर्फ वाटर, ठीक है, और वाटर का ही ऑब्जॉर्प्शन होता है सिर्फ लार्ज इंटेस्टाइन में। ये याद रहेगा हमेशा। कभी क्वेश्चन पूछे गया कि कहाँ पे वाटर का ऑब्जॉर्प्शन होता है, तो लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है, तो वहीं पे ये वाला Tissue पाया जाता है।
वाटर ऑब्जर्व होता है।
ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कॉल्यूमनर एपिथेलियम कहाँ पाया जाता है, तो मेनली इंटेस्टाइन में पाया जाता है, ठीक है, याद रहेगा। अब ये खत्म हो गया। अब आते हैं कनेक्टिव Tissue में। हमने एपिथेलियम पढ़ लिया, अब कनेक्टिव पढ़ रहे हैं, ठीक है। The cells of connective tissues are loosely space and embedded and intracellular matrix. उसमें क्या पढ़े थे, tightly packed, इसमें क्या पढ़े थे, लूजली।
इसमें लूजली
अगर ये लूजली पैक्ड है तो क्या करेगा, ये फ्लो करेगा, क्या करेगा, लिक्विड में फ्लो करेगा, ठीक है।
फ्लो
They are specialized to connect various body organ. और ये क्या होता है, कनेक्टिव मतलब हर बॉडी ऑर्गन से कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। जैसे ब्लड, बोन्स, कार्टिलेज, लिगामेंट और टेंडन। ठीक है, ब्लड के बारे में तुमको कभी विस्तार में पढ़ा देंगे, ब्लड, प्लाज्मा। ठीक है, बोन्स जानता है, bones is also connective tissue. उसी तरह ब्लड को भी क्या बोलते हैं, blood is a connective tissue which flow in our body.
Connective tissue.
ठीक है, कार्टिलेज क्या होता है?
कार्टिलेज जो वो वाला हड्डी ना चिढ़ाया जाता है।
हाँ याद आया ना, हाँ, जो बोन सॉफ्ट वाला जो हड्डी होता है ना, सॉफ्ट, जिसको ऐसे करोगे तो उखड़ जाएगा वो, तो वो वही होता है कार्टिलेज।
हाँ, ये यही ना कान का कार्टिलेज।
हाँ, मेनली रिब्स में पाया जाता है ये रिब्स, ये रिब्स है ना, रिब्स के बीचों बीच, रिब्स पीठ में, बैकबोन, सॉरी रिब्स छाती होता है ये बैकबोन में।
रिब्स कहाँ पास? ओ हाँ,
ठीक है, रिब्स का मतलब ये छाती वाला जो रिब केज होता है। ठीक है, और ऊपर, हाँ ठीक है, समझ गया ना connective tissue.
जो सिक्स पैक जहाँ पे निकलते हैं इधर
Types of connective tissue क्या है? Areolar tissue, the are they are found in the skin and muscles around the blood vessels and nervous et cetera. ठीक है, कहाँ पाया जाता है, बस इतना याद रखो, कहाँ, स्किन में, मसल्स में, ठीक है, और ब्लड वेसल्स में।
ब्लड वेसल्स में और नर्वस
फंक्शन क्या है इसका? It's fills the space inside the organ, supportive inter organ and helps in the repair tissue. क्या करता है ये? जो स्पेस खाली बचता है उसको फिल कर देता है। बॉडी में कहीं पे भी स्पेस खाली रहेगा उसको फिल कर देगा और रिपेयर करने में काम करेगा। चोट चाट लग गया कहीं पे तो क्या हो जाएगा, उसको रिपेयर करने में कौन सा हेल्प करता है? Areolar tissue. Adipose tissue, it is found between the internal organ and below the skin. कहाँ पाया जाएगा? इंटरनल ऑर्गन, यानी ज़्यादातर अंदर के ऑर्गन में पाया जाएगा, बाहर के ऑर्गन में नहीं।
अंदर के ऑर्गन में,
ठीक है, अंदर के ऑर्गन जान रहा है ना, लीवर, kidney, ठीक है, हार्ट।
kidney, liver,
बिलो the skin मतलब अंदर स्किन के।
below the skin, skin के अंदर
ठीक है, क्या इसका काम है? स्टोर फैट्स, फैट को स्टोर करेगा।
फैट को स्टोर करेगा।
It act as an insulator. Insulator और कंडक्टर जानता है ना क्या?
हाँ, इंसुलेटर कंडक्ट,
कंडक्टर का मतलब वो जिसपे इलेक्ट्रिसिटी पास होगा, इंसुलेटर का मतलब नहीं पास होगा।
हाँ इंसुलेटर जिस पर नहीं पास।
ये इंसुलेटर का काम करता है।